नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके बने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग जो रसायन विज्ञान में oneliner प्रश्नों की श्रृंखला चला रहे हैं, तो दोस्तों उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज यह हमारी पांचवी क्लास है। आप लोग दोस्तों क्लास के साथ, वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। मैं दोस्तों हर बार आपको बताता हूं कि आप लोग कॉपी पेन लेकर इन प्रश्नों को नोट अवश्य कर लें, क्योंकि दोस्तों ये प्रश्न जो हैं हमारी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है, सिनेबार किसका अयस्क है? सिनेबार किसका अयस्क है? तो दोस्तों सिनेबार जो है वह पारा पारा एच जी इसका अयस्क होता है। आपको पता होगा दोस्तों, जो पारा है यह हमारी एक ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। एकमात्र ऐसी धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है वह दोस्तों हमारी पारा है। अगला दोस्तों हमारा प्रश्न है, औजार निर्माण हेतु सर्वप्रथम किस धातु की खोज की गई थी? तो दोस्तों औजार निर्माण हेतु जो सर्वप्रथम धातु खोजी गई वह दोस्तों थी तांबा, हमारी तांबा धातु थी। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला हमारा प्रश्न है, क्रायोलाइट या बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? क्रायोलाइट या बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो दोस्तों यह एल्यूमिनियम का अयस्क है। क्रायोलाइट या बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण का विज्ञान क्या कहलाता है? अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण का विज्ञान क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसे हम लोग बोलते हैं धातुकर्म। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, साधारण तापमापी यंत्रों में पारा का प्रयोग क्यों किया जाता है? साधारण तापमापी यंत्रों में पारे का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो दोस्तों पारे का ऊष्मीय प्रसार गुणांक उच्च होता है, इसीलिए दोस्तों सा, साधारण जो सामान्य तापमापी यंत्र हैं उनमें पारा का, का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका ऊष्मीय प्रसार गुणांक उच्च होता है। अगला दोस्तों प्रश्न है हमारा, सोडियम की अत्यधिक क्रियाशीलता के कारण इसे किस पदार्थ में रखा जाता है? तो दोस्तों सोडियम की अत्यधिक क्रियाशीलता के कारण इसे केरोसिन तेल में रखा जाता है। केरोसिन तेल जिसे हम लोग मिट्टी का तेल प्रायः बोलते हैं, तो इसमें सोडियम को रखा जाता है। आगे दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, भर्जन प्रायः किन अयस्कों का किया जाता है? जो भर्जन प्रक्रिया है यह प्रायः किन अयस्कों की की जाती है? तो दोस्तों सल्फाइड एवं ऑक्साइड के अयस्कों की भर्जन क्रिया की जाती है। अगला दोस्तों हमारा प्रश्न है, आतिशबाजी में जो हरा रंग होता है यह किस कारण होता है? जब आतिशबाजी दोस्तों होती है उसमें जो हरा रंग दिखाई देता है वह हरा रंग किस कारण होता है? तो दोस्तों यह वह होता है बेरियम के कारण।
और दोस्तों जो लाल रंग हमारा होता है वह किस कारण होता है? तो दोस्तों लाल रंग जो है यह स्ट्रांशियम के कारण होता है। यह चीज़ आप लोग विशेष कर ध्यान रखिएगा। इससे हम लोगों के प्रश्न जरूर पूछ लेता है कि जो हरा रंग है वह किस कारण बनता है, तो बेरियम के कारण, और लाल रंग जो है वह स्ट्रांशियम के कारण। आगे दोस्तों बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, सो, सोडियम को जल में डालने पर कौन सी गैस मुक्त होती है? सोडियम को जल में डालने पर कौन सी गैस मुक्त होती है? तो दोस्तों वह हमारी गैस मुक्त होती है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, द्रवित सोडियम का उपयोग नाभिकीय भट्टियों में किस रूप में किया जाता है? द्रवित सोडियम का उपयोग नाभिकीय भट्टियों में किस रूप में किया जाता है? तो दोस्तों द्रवित सोडियम का उपयोग नाभिकीय भट्टियों में शीतलक के रूप में किया जाता है, शीतलक के रूप में। और दोस्तों जब जो हमारे आपको पता होगा जो कैडमियम, कैडमियम और बोरान की छड़ें होती हैं, या दोस्तों हमारी यूज होती हैं नियंत्रक के रूप में। कैडमियम और बोरान की जो छड़ें हैं यह नियंत्रक के रूप में यूज होती हैं। और सोडियम द्रवित जो है या दोस्तों यूज होता है शीतलक के रूप में। आपको पता होगा जो मंदक होता है, मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों मंदक के रूप में आपका प्रयोग किया जाता है भारी जल, भारी जल जिसे डी टू ओ बोलते हैं हम लोग, तो उसका प्रयोग दोस्तों प्रयोग किया जाता है मंदक के रूप में। और नियंत्रक छड़ों के रूप में कैडमियम और बोरान की छड़ें प्रयोग की जाती हैं। द्रवित सोडियम का उपयोग किस लिए किया जाता है दोस्तों? शीतलक के रूप में। तो दोस्तों इस चीज़ को भी आप लोग विशेष कर ध्यान रखें। अगला दोस्तों हमारा प्रश्न है, बारूद का निर्माण करने में, बारूद का निर्माण करने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों बारूद का निर्माण करने में पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है, पोटेशियम नाइट्रेट का। अगला दोस्तों प्रश्न है, वह कौन सी धातु है जो अपने ही ऑक्साइड की परत से सुरक्षित हो जाती है? तो दोस्तों वह कौन सी धातु है जो अपने ही ऑक्साइड से सुरक्षित हो जाती है? दोस्तों वह है हमारी एल्यूमिनियम धातु, एल्यूमिनियम। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, इस्पात के जंग संरक्षण या प्रतिरोध गुण जो को बढ़ाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? इस्पात के जंग संरक्षण या प्रतिरोध गुण को बढ़ाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तो दोस्तों उसमें मिलाया जाता है क्रोमियम। यह चीज़ आप लोग विशेषकर ध्यान रखें, इसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है? क्रोमियम। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, मानव शरीर में कॉपर की अधिकता से कौन सा रोग होता है? मानव शरीर में कॉपर की अधिकता से कौन सा रोग हो जाता है? तो दोस्तों मानव शरीर में कॉपर की अधिकता से विल्सन रोग हो जाता है। इस चीज़ को आप लोग विशेष का ध्यान रखें कि कॉपर की अधिकता से कौन सा रोग होता है? विल्सन रोग। और जैसे दोस्तों पारे की अधिकता से कौन सा रोग होता है? पारे की अधिकता से मिनमाटा रोग हो जाता है। पारे की अधिकता से मिनमाटा रोग हो जाता है। और कैडमियम की अधिकता से, कैडमियम की अधिकता से दोस्तों इटा इटाई रोग हो जाता है। तो यह चीज़ ध्यान रखिएगा, कॉपर की अधिकता से विल्सन रोग, पारे की अधिकता से मिनमाटा रोग, कैडमियम की अधिकता से हमारी हो जाता है इटा इटाई रोग। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न हमारा है, फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किस धातु का उपयोग किया जाता है? फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों सेलेनियम धातु का प्रयोग किया जाता है फोटो इलेक्ट्रिक सेल में। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? स्वतंत्र अवस्था में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो दोस्तों सल्फर यह हमारे जो तत्व है यह स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। अगला दोस्तों हमारा हमारा जो प्रश्न है वह देखिएगा, धातु में सर्वाधिक हीन चालक या बैड कंडक्टर कौन सी धातु है? जो सर्वाधिक हीन चालक या बैड कंडक्टर कौन सी धातु होती है? तो दोस्तों वह है सीसा। और आपको पता होगा कि जो सबसे अधिक चालकता किसमें होती है? अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक चालकता किसमें होती है तो दोस्तों वह होती है हमारी चांदी। चांदी जो धातु है इसमें इसकी चालकता जो है वह सर्वाधिक होती है। और सबसे कम किसमें होती है, सबसे खराब चालकता किसकी होती है? तो वह दोस्तों होती है सीसा की। अगला दोस्तों प्रश्न देखिएगा, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, हाइड्रोजन को। और इससे पहले हम हमने एक प्रश्न देखा था पिछली क्लास में कि भविष्य की, की धातु कौन सी है? भविष्य की धातु है टाइटेनियम, टाइटेनियम। तो दोस्तों भविष्य की धातु है टाइटेनियम और भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहा जाता है। आगे दोस्तों देखिए, किस कारण हीरा ग्रेफाइट की अपेक्षा अधिक कठोर होता है? तो दोस्तों क्या कारण है जो हीरा ग्रेफाइट की अपेक्षा अधिक कठोर होता है? तो दोस्तों उसकी चतुष्फलकी जो संरचना है इसी कारण हीरा जो है वह ग्रेफाइट की अपेक्षा अधिक कठोर होता है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिए, प्याज की कड़वाहट का क्या कारण है? तो दोस्तों प्याज की कड़वाहट का कारण है प्याज में सल्फर की के यौगिकों की उपस्थिति। तो दोस्तों प्याज में जो सल्फर के यौगिक हैं उनकी उपस्थिति के कारण प्याज में कड़वाहट होती है। और दोस्तों अगर आपसे गंध का कारण पूछे तो वो दोस्तों होता है पोटेशियम।
जो प्याज में गंध होती है वह दोस्तों पोटेशियम के कारण होती है। अगला दोस्तों प्रश्न हमारा है, यूरेनियम का मुख्य अयस्क क्या है? यूरेनियम का मुख्य अयस्क क्या है? तो दोस्तों यूरेनियम का मुख्य अयस्क है पिच ब्लेंड, पिच ब्लेंड। आगे देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, शल्य क्रिया में पट्टियों के रूप में किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? शल्य क्रिया में पट्टियों के रूप में किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, सबसे कठोर धातु कौन सी है? सबसे कठोर धातु कौन सी है? तो दोस्तों सबसे कठोर धातु है प्लेटिनम। प्लेटिनम दोस्तों इसे आपको पता ही होगा कि इसे सफ़ेद सोना भी बोलते हैं, सफ़ेद सोना भी इसे बोलता है प्लेटिनम को। यह सबसे कठोर धातु है। आपसे अगर पूछा जाए कि सबसे कठोर अधातु कौन सी है, अधातु पूछ दे या सबसे कठोर तत्व पूछ दे, तो वह दोस्तों कौन सा होगा? वह दोस्तों होगा हीरा हमारा। अगर सबसे कठोर धातु पूछे वह प्लेटिनम होगी, सबसे कठोर अधातु या तत्व पूछे वह होगा हीरा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, माणिक्य और नीलम को रासायनिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? माणिक्य और नीलम को रासायनिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इसके नाम से माणिक्य और नीलम को जाना जाता है। आगे दोस्तों देखिए कुछ हमारे तत्व हैं और उनके रासायनिक नाम। हरा कसीस दोस्तों, इसका रासायनिक नाम है ferrous sulphate, ferrous sulphate F E S O four into seven H two O. अगला दोस्तों नीला कसीस, इसका रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट और इसका सूत्र जो है C U S O four into five H two O. अगला दोस्तों श्वेत कसीस, श्वेत कसीस इसका दोस्तों रासायनिक नाम है जिंक सल्फेट और रासायनिक सूत्र Z N S O four into seven H two O. अगला दोस्तों है लाल कसीस, इसका दोस्तों रासायनिक नाम है कोबाल्ट सल्फेट और इसका रासायनिक सूत्र C O S O four into seven H two O. तो दोस्तों आप लोग इसको भी अच्छे से देखें और नोट कर लें। हरा कसीस, इसका दोस्तों रासायनिक नाम फेरस सल्फेट, नीला कसीस इसका कॉपर सल्फेट, श्वेत कसीस जिंक सल्फेट और लाल कसीस इसका दोस्तों रासायनिक नाम कोबाल्ट सल्फेट। आगे दोस्तों देखिए अगला प्रश्न हमारा है, मोनोजाइट किसका अयस्क है? तो दोस्तों मोनोजाइट या थोरियम का अयस्क है, मोनोजाइट थोरियम का अयस्क है। अगला दोस्तों प्रश्न देखिए, कैल्वेनाइट और सिल्वेनाइट किसका अयस्क है? कैल्वेनाइट और सिल्वेनाइट या दोस्तों सोना, सोने के अयस्क हैं कैल्वेनाइट और कैल्वेनाइट और सिल्वेनाइट। हमारा अंतिम प्रश्न दोस्तों आज का, झूठा सोना या मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है? या तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि झूठा सोना या मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है, तो iron pyrite F E S two को झूठा सोना या मूर्खों का सोना कहा जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो भी अच्छा लगा हो, अच्छा लगा होगा दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं हम अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।